इन एंकर्स को भी ये आभास होगा कि आने वाली पीढ़ी इनसे पूछेगी, इनसे सवाल पूछेगी, तब इनके पास क्या जवाब होगा। ये इस उम्मीद के साथ, बड़े भारी मन के साथ आज ये लिस्ट हम लोगों ने जारी की है। और फिर से मैं कह रहा हूं, पूरी उम्मीद है ये वक्त ऐसा नहीं रहेगा। हमारे ये साथी भी सोचेंगे, चिंतन करेंगे और कुछ सुधार करेंगे।
नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। चौदह एंकर का जो बहिष्कार किया गया है, क्या ये फैसला तमाम विपक्षी दल है या फिर इंडिया दल जो है, क्या इनका ये सही है? सही गलत पे मैं दर्शकों इस पे बताऊं, लोगों की राय क्या है, वो सही बता रहे हैं या गलत है, एंकरों का बहिष्कार करना सही है या गलत, ये मैं अपना ओपिनियन लास्ट में दूं, लेकिन जरा सा आप सोचिए और सुनिए कि Pawan kheda इस मसले पर क्या कुछ कह रहे हैं।
साथियों, रोज शाम को पांच बजे कुछ चैनल्स पर नफरत का एक बाजार सजाया जाता है। पिछले नौ साल से लगातार चल रहा है। उस बाजार में अलग-अलग पार्टीज के प्रवक्ता जाते हैं, कुछ विशेषज्ञ जाते हैं, कुछ विश्लेषक जाते हैं, लेकिन हम सब नफरत के उस बाजार में ग्राहक बनकर जाते हैं। हमें नफरत मुक्त भारत की दिशा में एक कदम उठाना था। आज एक निर्णय लिया गया, कुछ एंकर्स को चिन्हित किया जाए और उनके इस तरह के शोज में, इवेंट्स में हम लोग न जाएं, जिससे कि एक कदम उठाया जाए, एक सशक्त कदम उठाया जाए। We do not want to legitimize this hate-filled narrative which is, which is, uh, corroding our, our society. That was the idea. आप हमारे नेताओं के खिलाफ हेडलाइन बनाते हैं, उनकी मीम्स बनाते हैं, उनके भाषणों को ट्विस्ट करते हैं, आप फेक न्यूज फैलाएं, कुछ भी करें, हम जूझने को तैयार हैं, लड़ने को तैयार हैं, आज तक लड़ते ही आए हैं। लेकिन समाज में अगर आप नफरत पैदा करेंगे, और वो भी ऐसी नफरत जो कि हिंसा का रूप ले ले, हम उसमें भागीदार नहीं रहेंगे। बड़े भारी मन से निर्णय लिया गया। We are not opposed to any of these anchors. We do not hate any of these anchors, but we love our country more. हमें भारत से मोहब्बत है, इसलिए हमें इस नफरत की दुकान को बंद करने की दिशा में अपनी तरफ से जो हो जा, हो सके वो करना होगा। यही सोचकर हमारे इंडिया अलायंस के तमाम सदस्यों ने यह निर्णय लिया कि हम इन नफरत के बाजारों में नहीं, ग्राहक बनकर नहीं जाएंगे।
जुड़ेगा भारत, जीतेगा इंडिया। और एक जुड़ता हुआ भारत, इसमें नफरत की कोई जगह नहीं हो सकती, यह हमारा मानना है और उम्मीद है आने वाले दिनों में वक्त बदलेगा, स्थिति बदलेगी। इन एंकर्स को भी ये आभास होगा कि आने वाली पीढ़ी इनसे पूछेगी, इनसे सवाल पूछेगी, तब इनके पास क्या जवाब होगा। ये इस उम्मीद के साथ, बड़े भारी मन के साथ आज ये लिस्ट हम लोगों ने जारी की है। और फिर से मैं कह रहा हूं, पूरी उम्मीद है कि वक्त ऐसा नहीं रहेगा। हमारे ये साथी भी सोचेंगे, चिंतन करेंगे और कुछ सुधार करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय इंडिया।
Pawan kheda को अभी आप सुन रहे थे। आप यकीन मानिए कि विपक्षी दलों ने जो ये फैसला किया, ये कोई गलत फैसला नहीं है, लेकिन ये भी आप यकीन मानिए कि ये फैसला पूरी तरीके से गलत है। अब आप सोच रहे होंगे यार कहना क्या चाह रहे हो वो क्लियर करो। मैं कहना ये चाह रहा हूं दर्शकों कि जरा से सोचिए कि जिन चौदह एंकरों एंकर जो हैं उनके लिस्ट को खंगालिए, जो लोग जहर फैलाते हैं क्या वो फैलाते हैं या उसके माध्यम से फैलाया जाता है? दिल पे हाथ रख के जरा सा सोचिए, क्योंकि जो लोग जहर फैलाते हैं और जिसका जिम्मेदार वो खुद है, उनका लिस्ट में तो नाम ही नहीं है। चलिए जरा सा इंडिया टीवी के मालिक का नाम आपको पता होगा, इतना तो मेहनत आप ही कर लीजिए। आपकी अदालत लेके आते हैं भाई साहब, वो उनका खुद का चैनल है, वो खुद के मालिक है, उनका नाम आप दे देते, आपने नहीं किया। आप चित्रा त्रिपाठी जी हैं, सुधीर चौधरी, भाई ये लोग तो जॉब नौकरी करने वाले लोग हैं, इनको तो जो कहा जाता वो करते हैं ना, फिर इस पे आप एक्शन लेके क्या बताना चाहते हैं? खुद अब आप एहसास कीजिए दर्शकों कि जिन एंकरों का नाम है उसमें से अगर एक भी अगर एक भी किसी चैनल का मालिक है जो ये फैसला करता है कि चैनल क्या चलाना है नहीं चलाना, फिर तब तो ठीक है कि चलिए ठीक है भाई वो समाज के बीच में जहर फैलाता है। लेकिन जो लोग जॉब करते हैं, जो नौकरी करते हैं, उस बेचारे की क्या गलती है? वो एंकर तो मजबूर है, उनको जो इशारा मिलता है वो करते हैं, किसी के इशारे पे ना करे तो जॉब से हाथ धोना पड़ेगा। तो आप खुद फैसला कीजिए, आप खुद इस बात का जो है फैसला निकालिए कि कौन सही है कौन गलत है। दर्शकों आपको क्या लगता है हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहे NEXT9NEWS। नमस्कार।